पाठ 26 पत्र लेखन LETTER WRITING. पत्र लेटर। पत्र एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा हम अपने मन के विचारों को दूसरों तक पहुंचाते हैं। पत्र लेखन एक कला है। हर स्थान पर व्यक्ति व्यक्तिगत रूप से उपस्थित नहीं हो सकता है, अतः उसे पत्र लिखने की आवश्यकता होती है। पत्रों के प्रकार, काइंड्स ऑफ लेटर्स। विभिन्न प्रकार के पत्रों का विभाजन मूलतः दो वर्गों में किया जा सकता है। एक, औपचारिक पत्र। व्यावसायिक व सरकारी पत्रों को औपचारिक पत्र कहा जाता है। इस प्रकार के पत्रों की भाषा शैली औपचारिक होनी चाहिए तथा बात को नपे तुले ढंग से कहा जाना चाहिए। दो, अनौपचारिक पत्र। जो पत्र निजी, व्यक्तिगत अथवा पारिवारिक होते हैं वे अनौपचारिक पत्र कहे जाते हैं। इन पत्रों की भाषा शैली सरल, आपसी बातचीत के अनुरूप होनी चाहिए। पत्र के अंग, पार्ट्स ऑफ लेटर। पत्र के सामान्यतः निम्नलिखित अंग होते हैं। एक, प्रेषक का पता व दिनांक। सबसे ऊपर पृष्ठ के बाएं कोने में अपना पता तथा पत्र लिखने का दिनांक लिखना चाहिए। दो, पत्र पाने वाले का विवरण। पृष्ठ के बाईं तरफ पत्र पाने वाले का विवरण लिखा जाता है। औपचारिक पत्रों में पत्र पाने वाले का पूरा विवरण इस प्रकार होना चाहिए। नाम, पदनाम, कार्यालय का नाम, स्थान, जिला, पिन कोड आदि। तीन, विषय संकेत। औपचारिक पत्रों में यह आवश्यक होता है कि जिस विषय में पत्र लिखा जा रहा है उस विषय को अत्यंत संक्षेप में संबोधन और पते के बाद बाईं ओर विषय शीर्षक देकर लिखा जाए। चार, संबोधन। विषय के बाद पत्र के बाईं ओर संबोधन सूचक शब्द का प्रयोग किया जाता है, जैसे प्रिय, पूजनीय, मान्यवर, महोदय आदि। पांच, मुख्य भाग। संबोधन के बाद पत्र की मूल सामग्री लिखी जाती है। इसमें कुशल समाचार, संदेश आदि लिखा जाता है। छह, समापन। पत्र की सामग्री समाप्त हो जाने पर बाईं ओर कुछ समापन सूचक शब्दों का प्रयोग करके पत्र समाप्त किया जाता है, जैसे आपका आज्ञाकारी, आपका प्रिय शुभ चिंतक भवदीय आदि। सात, हस्ताक्षर। समापन शब्द के ठीक नीचे भेजने वाले के हस्ताक्षर होते हैं। हस्ताक्षर के ठीक नीचे कोष्ठक में पूरा नाम अवश्य लिखना चाहिए। आगे औपचारिक और अनौपचारिक पत्रों के कुछ उदाहरण दिए जा रहे हैं। औपचारिक पत्र। एक, अवकाश हेतु प्रधानाचार्य को पत्र। सेवा में प्रधानाचार्य, राजकीय विद्या भवन, अमृतसर, पंजाब। विषय, अवकाश प्राप्ति हेतु। श्रीमान जी, सविनय निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय में कक्षा आठ आ का छात्र हूँ। कल दिनांक सात एक दो हज़ार तेरह को विद्यालय से वापस आने के बाद मुझे तीव्र ज्वर आ गया। डॉक्टर ने मुझे दो दिन का विश्राम करने की सलाह दी है। कृपया मुझे दिनांक आठ एक दो हज़ार तेरह से नौ एक दो हज़ार तेरह तक अवकाश प्रदान करने की कृपा करें। धन्यवाद। आपका आज्ञाकारी शिष्य सुशील तिवारी। दिनांक आठ एक दो हज़ार तेरह। दो, शुल्क मुक्ति हेतु प्रधानाचार्य को पत्र। सेवा में प्रधानाचार्य, केंद्रीय विद्यालय, अकबरपुर। विषय, शुल्क मुक्ति हेतु। महोदया, सविनय निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय में कक्षा आठ आ की छात्रा हूँ। मेरे पिता एक किसान हैं। मेरे परिवार का खर्च बड़ी मुश्किल से पूरा हो पाता है। ऐसी परिस्थिति में विद्यालय शुल्क दे पाना कठिन हो रहा है। अतः आपसे निवेदन है कि मेरा शुल्क आधा कर दें, जिससे मैं अपनी पढ़ाई जारी रख सकूँ। धन्यवाद। आपकी आज्ञाकारिणी शिष्या सुधा निगम। दिनांक दस एक दो हज़ार तेरह। तीन, बिजली की समस्या हेतु दैनिक जागरण समाचार पत्र के संपादक को पत्र। सेवा में संपादक महोदय, दैनिक जागरण, लखनऊ। विषय, बिजली की समस्या हेतु। श्रीमान जी, मैं दैनिक समाचार पत्र के माध्यम से विद्युत बोर्ड के अधिकारियों का ध्यान अलीगंज क्षेत्र में बिजली के संकट से उत्पन्न कठिनाइयों की ओर आकर्षित करना चाहता हूँ। यहाँ लोगों को बिजली के बिना बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
विद्युत विभाग के अधिकारियों को इस बात की सूचना दी जा चुकी है, परंतु अब तक कोई कार्यवाही नहीं की गई है। अतः आपसे अनुरोध है कि संबंधित अधिकारियों को उचित निर्देश दें, जिससे इस क्षेत्र के निवासियों को बिजली की उचित आपूर्ति सुनिश्चित की जा सके। धन्यवाद। भवदीय राकेश कुमार, दिनांक आठ एक दो हजार तेरह। चार, खेल का सामान उपलब्ध कराने हेतु प्रधानाचार्य को प्रार्थना पत्र। सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य जी, modern public school, Gosaiganj, Lucknow. विषय, खेल का सामान उपलब्ध कराने हेतु। श्रीमान जी, सविनय निवेदन है कि हमारे विद्यालय का परीक्षा परिणाम सदैव अच्छा रहा है, किंतु खेल प्रतियोगिताओं में कुछ पिछड़ा हुआ है। इसका कारण है कि विद्यालय में खेल के सामान का अभाव है। यदि बच्चों को खेल का पूरा सामान उपलब्ध कराया जाए तो मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि हमारे खिलाड़ी अपनी प्रतिभा का परिचय देंगे। आशा है कि आप खेल का सामान उपलब्ध कराकर क्रिकेट खिलाड़ियों को उत्साहित करेंगे। धन्यवाद। आपका आज्ञाकारी शिष्य कुंदन, कप्तान क्रिकेट टीम। दिनांक आठ एक दो हजार तेरह। अनौपचारिक पत्र। एक, जन्मदिन के लिए मित्र को निमंत्रण पत्र। ग्यारह आठ सौ बीस, कैलाशपुरी, लखनऊ। दिनांक आठ दो दो हजार तेरह। प्रिय रविंद्र, तुम्हें तो मालूम ही है कि दिनांक 8 फरवरी 2013 को मेरा जन्मदिन है। इसी उपलक्ष्य में मेरे माता पिताजी ने एक समारोह का आयोजन किया है। इसमें सम्मिलित होने के लिए मैं तुम्हें निमंत्रित कर रहा हूँ। कार्यक्रम इस प्रकार है। साया पाँच बजे दीप यज्ञ, साया सात बजे प्रीति भोज। आशा है तुम समय से पूर्व आने की कोशिश करोगे। तुम्हारा मित्र अमित। दो, नव वर्ष पर शुभकामना पत्र। अठारह बटे आठ सौ इक्कीस, इंदिरा नगर, लखनऊ। दिनांक 25 दिसंबर 2013। प्रिय मित्र हिमांशु, शुभ स्नेह। एक जनवरी 2013 से प्रारंभ होने वाला यह नया साल तुम्हारे जीवन में ढेरों खुशियां लेकर आए। यह वर्ष तुम्हारे जीवन में सुख समृद्धि की वर्षा करे। मेरी शुभकामना स्वीकार करो। धन्यवाद। तुम्हारा आशुतोष। तीन, छोटे भाई को कुसंगति से बचने के लिए पत्र। चौदह बटे तीन सौ उनतीस, विकास नगर, लखनऊ। दिनांक एक एक दो हजार दस। प्रिय अनुज, खुश रहो। इधर लगभग एक महीने से तुम्हारा कोई पत्र नहीं मिला। मैं सोच रहा था कि तुम पढ़ाई में अत्यंत व्यस्त होगे, परंतु आज तुम्हारी प्रधानाचार्य द्वारा प्रेषित पत्र पाकर मुझे आश्चर्य के साथ साथ बहुत दुख भी हुआ। उन्होंने बताया कि तुम बुरी संगति में फंस गए हो और तुम्हारा ध्यान पढ़ाई की ओर नहीं है। अनुज, तुम्हारे इस व्यवहार से मुझे हार्दिक दुख पहुंचा है। यदि पिताजी और माताजी को इस बात का पता चलेगा तो उन्हें भी बहुत दुख होगा, क्योंकि उन्हें तुमसे बहुत उम्मीदें हैं। भाई, बुरी संगति का परिणाम बहुत ही बुरा होता है। ऐसे लोग कभी भी सफलता नहीं पाते हैं। इसलिए हमारा अनुरोध है कि अभी भी समय है, आज से ही अपनी इस बुरी संगति को छोड़ दो और अपने अध्यापकों की आज्ञा का पालन करते हुए पढ़ाई में अपना मन लगाओ। पत्र का उत्तर शीघ्र देना। तुम्हारा बड़ा भाई अभिषेक।